इस आकृति में कितना त्रिभुज है मेरे दोस्त, यही हम लोगों को बताना है। देखेंगे, आपको मैं बता दूं, जब भी इस प्रकार के अगर आकृति बने और यहाँ पर एक लाइन खींची गई हो तो इसमें कितना त्रिभुज होता है। यहाँ पर कुछ नहीं करते, इसको हम नंबरिंग कर देते हैं, एक दो, इन दोनों को आपस में वो ऐड कर देंगे, वन प्लस टू बराबर कितना, तीन। यानी इस प्रकार की जब भी आकृति बनेगा वहाँ पर कितना त्रिभुज होगा, तीन। तो ऐसा त्रिभुज मेरे दोस्त एक यहाँ पर बना हुआ है, एक यहाँ पर बना हुआ है और एक यहाँ पर बना हुआ है, तीनों कॉर्नर पे है। तो तीन त्रिकी नौ त्रिभुज यहाँ पर हो जाएगा। एक में तीन बन रहा है तो तीन में कितना बनेगा, नौ त्रिभुज यहाँ हो जाएगा। समझ रहे हैं, नौ त्रिभुज यहाँ हो जाएगा प्लस। और देखो मेरे दोस्त, यहाँ पर इन सभी को मिलाने के बाद एक छोटा ई त्रिभुज बनेगा, बनेगा, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, इसके अंदर कितना त्रिभुज है, एक दो तीन और चार, चार छोटे छोटे त्रिभुज हैं और एक ई बारह वाला, कितना, पांच त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे, ठीक है। और देखो एक बारह वाला त्रिभुज ई बन जाएगा, कितना हो जाएगा, नौ पाँच चौदह और एक पंद्रह। पंद्रह कौन सा ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए, हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे Reasoning के 10 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में जो रेलवे और एसएससी में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन केवल हमने शामिल किया है। अभी जो हाल ही में रेलवे का एग्जाम होने वाला है उसमें इस सारा का सारा क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है। और इसमें क्वेश्चन किस प्रकार के होगा भाई, देख रहे हैं यहाँ पर ए वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, ए एनालॉजी का है, ए भी एनालॉजी का है, ठीक है। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का तीन है दोस्तों, जिसने पार्ट नंबर दो तक नहीं देखे हैं इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए, वहां से सारा ही वीडियो आपको मिल जाएगा। चलिए तो शुरू करते हैं पहले नंबर क्वेश्चन से। चलिए आपका पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है। दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है मेरे दोस्त, मैं आपको एक बात बता दूं, यहाँ पर देखो जो त्रिभुज बना है ना, इसमें ट्रिक से इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले एक आपको हम विशेष तरीका का कंसेप्ट देते हैं। देखो मेरे दोस्त, जब भी इस प्रकार की आकृति अगर आपके सामने कहीं भी दिखे, एक लाइन यहाँ से खींची हो, इसमें कितना त्रिभुज है, जो रेड कलर से हमने त्रिभुज को बनाया है इसमें कितना त्रिभुज है भाई, तो देखो इसको कुछ नहीं करना, इसको नंबरिंग कर देना, एक दो, ठीक है, नंबरिंग कर दिए हैं। अब आपस में इन दोनों को ऐड कर देना, ठीक है, एक और दो जोड़ देंगे तो वन प्लस टू ये कितना हो जाएगा भाई, तीन हो जाएगा। तो जब भी इस प्रकार की आकृति बने इसमें टोटल तीन त्रिभुज बनते हैं। ऐसा त्रिभुज ये मूल जो आकृति दिया है इसमें कितना है, तीन है। कहाँ कहाँ, एक यहाँ पर दिया गया है, एक यहाँ पर दिया गया है और एक यहाँ पर, तीन यहाँ से तीन त्रिभुज है, है ना। यानी इस प्रकार कितना है, तीन है। तो एक में तीन बन रहा है तो तीन में कितना बनेगा, तीन गुना तीन कितना हो जाएगा भाई, नौ हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अच्छा इन सबको जब हम एक जगह मिलावेंगे तो एक ही बारह वाला त्रिभुज बन जाएगा, बहुत बढ़िया। अच्छा, एगो ई छोटा वाला बीच वाला बन जाएगा, दो त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे, एक ई बारह वाला और एक ई छोटा वाला, दो त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे, ठीक है ना, दो त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे। और देखो, और देखो मेरे प्यारे साथी, यहाँ पर ध्यान से तुम देखो, छोटा छोटा कितना है, छोटा छोटा यहाँ पर चार त्रिभुज बन रहा है, ई चार, तो छोटा छोटा ई चार इसमें और ऐड हो जाएगा। अब तुम ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, नौ दो ग्यारह, ग्यारह और चार कितना, पंद्रह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर पंद्रह हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ठीक है। किसी भी भाई को अगर इस क्वेश्चन में थोड़ा भी कंफ्यूजन हो, हमें कमेंट करके जरूर अपने भैया से पूछिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन जितना भी है मेरे दोस्त, ये एसएससी का क्वेश्चन है, ठीक है। सारा क्वेश्चन मैंने प्रीवियस पेपर से ही शामिल किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें। यहाँ पर जो दर्पण के ई साइड में जो यह नंबर लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ पर जो वर्ड लिखा है, इसका हम लोग जब दर्पण प्रतिबिंब में देखेंगे तो कैसा दिखेगा यही बताना है। तो सबसे पहले इसके लिए आपको मैं एक कंसेप्ट बताता हूँ। दर्पण प्रतिबिंब में एक्चुअल होता है क्या कि ऊपर ऊपर और नीचे जो है ये सेम रहता है, कोई चेंजेज नहीं होता है, लेकिन लेफ्ट चेंज हो जाता है राइट में और राइट चेंज हो जाता है लेफ्ट में। क्योंकि जब हम लोग अपना चेहरा शीशा में देखते हैं, अपना तस्वीर जब हम लोग शीशा में देखते हैं, तो जो हमारा दायां हाथ है ना वो बाएं बगल दिखता है, जो बायां हाथ है वो दाहिने बगल दिखता है। ये बात सबको जानता है। अच्छा, एक इसमें विशेष रूल होता है क्या, ध्यान से देखिएगा। विशेष रूल एक और होता है जिससे ऑप्शन बहुत सारा जल्दी छंट जाता है कि जो चीज दर्पण से जितना नज़दीक होता है उसका प्रतिबिंब उतना ही नज़दीक बनता है, और जो चीज दर्पण से जितना दूर होता है उसका प्रतिबिंब उतना ही दूर बनता है। जैसे यहाँ पर समझते हैं, यहाँ पर दर्पण लगा हुआ है, बहुत बढ़िया, यहाँ पर लगा है दर्पण। अच्छा, दर्पण से नज़दीक में ई है तो नज़दीक में ई बन जाएगा। ई कैसा बनेगा भाई, ऐसा बनेगा, समझिएगा, ऐसा बनेगा। अच्छा, दर्पण के थोड़ा सा दूर सी है तो थोड़ा सा दूर सी बनेगा, सी बनेगा ऐसा। और देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन को तुम छांटते चलो मेरे दोस्त, ऑप्शन छांटते चलो। देखो यहाँ पर सी सीधा बना दिया, इसीलिए ऑप्शन ए गलत। उसके बाद तीनों ऑप्शन मैच कर रहा है। आगे चलो, आगे क्या है, एन है, तो एन कैसा बनेगा भाई, एन बनेगा इस प्रकार से, बहुत बढ़िया। उसके बाद ए है तो ए ऐसा बन जाएगा। उसके बाद आर है तो आर बन जाएगा ऐसे। उसके बाद में यू, यू का ज्यों त्यों बनेगा। अच्छा, डी जो है डी इस प्रकार से बन जाएगा, समझ रहे। और ऐसा देखो इसके आधार पे ऑप्शन छट जाएगा कि नहीं। यहाँ पर सी के बाद में एन, सी के बाद में तुम एन देखो, एन ऑप्शन नंबर बी में सीधा बना दिया, इसीलिए ऑप्शन बी गलत। अच्छा option number option number C में ए को देखो, ऑप्शन नंबर सी में ए ठीक है, आर भी ठीक है, यूं उल्टा बना दिया। देखो ऑप्शन नंबर सी में यूं उल्टा बना दिया, इसीलिए ऑप्शन सी गलत। हमारा हूबहू ऑप्शन नंबर डी मैचिंग कर रहा, इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। हमें पूरा बनाने की भी बिल्कुल आवश्यकता नहीं है मेरे दोस्त, ऐसे इसका आंसर हम लोग दे सकते हैं। ठीक है, हमारा आंसर ऑप्शन डी। हम पूरा काहे बनाएंगे, जहां हमारा आंसर मैचिंग कर जाएगा हम पूरा बिल्कुल नहीं बनाएंगे। ठीक है ना, बढ़िया है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसके तरफ अब हम लोग बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट और मजेदार क्वेश्चन। वेन डायग्राम कह रहा है मछली, सर्प और पक्षी, ये तीनों के बीच में सही वेन डायग्राम कौन सा बनेगा, यही हम लोगों को बताना है मेरे दोस्त। सबसे पहले आपको मैं बता दूं, देखो मछली और सर्प के बीच में कोई रिलेशन है? मछली और सर्प के बीच में कोई रिलेशन है? नहीं। मछली एक प्रकार की अलग जीव है और सर्प अलग जीव है। ठीक है, इन दोनों में कोई रिलेशन नहीं है। अच्छा ये बताइए सर्प और पक्षी के बीच में कोई रिलेशन है? नहीं, सर्प अलग है, पक्षी अलग है। अच्छा ये बताइए मछली और पक्षी के बीच में कोई रिलेशन है? नहीं, इसमें भी कोई रिलेशन नहीं है। इसका मतलब है मेरे दोस्त इस इस तीनों में कोनो से कोनो का तालमेल नहीं है। यानी मछली का वेन डायग्राम अलग बन जाएगा, ये हो जाएगा मछली। अच्छा सर्प का अलग बन जाएगा, ये हो जाएगा सर्प। अब पक्षी का अलग बन जाएगा, क्योंकि ये तीनों में कोई तालमेल नहीं है, तीनों अलग अलग जीव हैं। कौन सा ऑप्शन में दिया है ऐसा? तो ऐसा ऑप्शन नंबर डी में दिया है मेरे प्यारे साथियों। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही। ठीक है ना, तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग एक क्वेश्चन जरूर समझ लिए होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से सुनेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। ये हमारा रेलवे ntpc में पूछा हुआ क्वेश्चन है सीरीज का। क्या क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पे बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर सात है, सबसे पहले यहाँ पर क्या दिया है उसको लिखते चलो, जो जो दिया है उसको तुम लिख लो। यहाँ पर क्या है, सात है, उसके बाद में बारह है, उसके बाद में बाईस है, उसके बाद में बयालीस है, उसके बाद में बेरासी है, उसके बाद में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। तो इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा, बस यही हम लोगों को बताना है। सबसे पहले देखेंगे प्यारे साथी कि सात से बारह कैसे बना सकते हैं। सात से बारह बनाने के लिए अगर सात में प्लस पाँच हम लोग करेंगे तो बारह बन जाएगा।
बारह से बाईस बनाने के लिए क्या करना होगा, बारह में प्लस का दस करेंगे। बाईस से बयालीस बनाने के लिए प्लस का बाईस में बीस करना होगा। बयालीस से बेरासी बनाने के लिए प्लस बयालीस में चालीस ऐड करना होगा। तो ये बताइए आपको लॉजिक समझ में आया कि नहीं मेरे दोस्त। सबसे पहले प्लस पाँच हो रहा है, उसके बाद प्लस दस हो रहा है, उसके बाद प्लस बीस हो रहा है, उसके बाद प्लस चालीस हो रहा है, यानी डबल दो गुना करके प्लस किया जा रहा है। पाँच का डबल दस, दस का डबल बीस, बीस का डबल चालीस, चालीस का डबल, अगली बार चालीस का डबल कितना हो जाएगा अस्सी। तो बिरासी में अस्सी को ऐड करेंगे तो दो में जीरो को जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, आठ और आठ सोलह, एक सौ बासठ इस क्वेश्चन का आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। ठीक है मेरे प्यारे साथी, मैं उम्मीद करता हूं आप लोग ये क्वेश्चन को जरूर समझ लिए होंगे। बढ़ते हैं अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न श्रेणी में ऐसे कितने जीरो हैं जिनके तुरंत बाद संख्या दो है। बहुत बढ़िया, यहाँ पर क्वेश्चन को तुम ध्यान से समझो और क्या कह रहा है, निम्न श्रेणी में ऐसे कितने जीरो हैं जिनके तुरंत बाद संख्या दो है, यानी ऐसे कितना इसमें जीरो है जिसके तुरंत बाद में दो है। तो मेरे दोस्त इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले जहां जहां जीरो है उसको अंडरलाइन करो, उसके बाद कंडीशन अप्लाई करो। सबसे पहले यहाँ पर क्या है, जीरो है, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर जीरो है, है ना, यहाँ पर जीरो है, उसके बाद यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर जीरो है, है ना। जीरो कितनी जगह मौजूद है, पांच जगह। उसके बाद कंडीशन तुम अप्लाई करो। देखो क्वेश्चन ने बोला ऐसे कितने जीरो हैं जिनके तुरंत बाद में, यानी जैसे ये जीरो है, ये इधर होगा बाद वाला और इधर होगा पहले वाला। तो बोला है कि तुरंत बाद, जीरो के तुरंत बाद क्या होना चाहिए, दो होना चाहिए, इस प्रकार से। और ये भी रेलवे का पूछा हुआ किरण पब्लिकेशन से इस क्वेश्चन को हमने शामिल किया है। तो देखो जीरो के बाद में क्या आना चाहिए, दो। तो यहाँ जीरो है उसके बाद में दो है, हाँ बिल्कुल है, इसको तो हम लेंगे। यहाँ जीरो है उसके बाद में दो है, बिल्कुल इसको भी लेंगे। यहाँ जीरो के बाद में तीन है तो इसको हम नहीं लेंगे। अच्छा यहाँ जीरो के बाद में दो है तो इसको लेंगे। यहाँ जीरो के बाद में सात है, इसको हम नहीं लेंगे। तो हमारा कितना जीरो है जिनके तुरंत बाद में दो है, तो मेरे प्यारे साथियों तीन जीरो ऐसे हैं जिनके तुरंत बाद में दो है, तो तीन हमारा आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर चार में दिया गया है। ठीक है दोस्त, इस प्रकार से बनाना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कितना आसान क्वेश्चन था, तुरंत रेलवे में सारा का सारा क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन है, जिस प्रकार जिराफ का संबंध ऊंचाई के साथ में है वही रिलेशन बाघ का क्वेश्चन मार्क के साथ में होगा। तो दोस्त सबसे पहले ध्यान से सुनेंगे कि जिराफ का संबंध जो किस प्रकार ऊंचाई से है उसी प्रकार बाघ का बताना है। तो मेरे दोस्त सबसे पहले जिराफ जो है अपने आप में एक विशेष प्रकार की बहुत लंबा जीव है, यानी बहुत लंबा होता है और इसका गर्दन जो है बहुत लंबी होती है।
जिराफ बहुत लंबा होता है और उसका गर्दन भी बहुत लंबी होती है, तो इसी प्रकार जिराफ की ऊंचाई जो है बहुत लंबा होता है। जिराफ बहुत लंबा यानी जिराफ जिराफ जो है ऊंचाई में सबसे अधिक होता है, इसीलिए जिराफ का संबंध ऊंचाई से है। बहुत बढ़िया बात है, यानी जिराफ की लंबाई ज़्यादा होती है इसीलिए इसको ऊंचाई में बता दिया, जिराफ ऊंचा होता है। तो ये बताइए बाघ का रिलेशन क्या होगा? तो मेरे दोस्त बाघ के शरीर पे धारियां पाई जाती है। जो बाघ होता है आप लोग देखे होंगे, जैसे ये मान लीजिए बाघ है ना, इनके ऊपर इस प्रकार से बहुत धारियां पाई जाती है, इसीलिए इसके राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया। इसके शरीर पे बहुत धारियां पाई जाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कह रहे जिस प्रकार उनचास का रिलेशन इक्यासी के साथ में है वही रिलेशन एक सौ इक्कीस का क्वेश्चन मार्क के साथ में होगा। तो सबसे पहले देखेंगे प्यारे दोस्त कि उनचास से यहाँ पर देखेंगे, उनचास से देखेंगे इक्यासी कैसे बना है, उसी प्रकार यहाँ पर एक सौ इक्कीस से हम लोग एक सौ इक्कीस से हम लोग क्वेश्चन मार्क आसानी से बना सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या लॉजिक है, देखो उनचास क्या है, उनचास जो है सात का क्या है स्क्वायर है, इक्यासी क्या है ये नौ का स्क्वायर है। अच्छा एक सौ ग्यारह का सॉरी एक सौ इक्कीस जो है ये ग्यारह का स्क्वायर है। ये बात समझे कि नहीं समझे? बिल्कुल। कहने का मतलब जो उनचास है सात का स्क्वायर है और इक्यासी नौ का स्क्वायर है। तो ये बताइए यहाँ सात से नौ कैसे बना? सात से नौ बना, सात में प्लस दो, सात का स्क्वायर होता है उनचास, बहुत बढ़िया। और सात में प्लस दो जोड़ देंगे तो नौ हो जाएगा, और नौ का स्क्वायर कर देंगे तो इस सेकेंड वाला नंबर मिल जाएगा। उसी प्रकार ग्यारह का स्क्वायर एक से इक्कीस देवे किया है, तो इसमें प्लस का हम दो कर देंगे तो ग्यारह में हम प्लस का जब दो करेंगे तो ग्यारह दो हो जाएगा तेरह। और इनका अब हम लोग कर देंगे स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर कर देंगे कितना हो जाएगा एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर एक सौ उनहत्तर, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। ठीक है मेरे दोस्त, तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग एक क्वेश्चन को भी समझ चुके होंगे। चलिए देखते हैं आठ नंबर क्वेश्चन की तरफ। आठ नंबर क्वेश्चन बहुत लाजवाब क्वेश्चन है, कह रहे हैं दिए गए समूह में असंगत की पहचान करें। दिए गए समूह में असंगत की पहचान करें। जैसे ऑप्शन ए नींबू है, ऑप्शन बी इमली है, ऑप्शन सी कच्चा आम, ऑप्शन डी चीनी है। इन सब में अलग कौन होगा? मेरे दोस्त हम सभी को जानते हैं नींबू, इमली और आम ये स्वाद में खट्टे होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं, ठीक है। जबकि चीनी जो है इस स्वाद में क्या होता है, स्वाद में मीठा होता है, मीठा होता है, समझ रहे। ये जो देखो नींबू, इमली और कच्चा आम, इस स्वाद में क्या होते हैं? स्वाद में होते हैं लोग खट्टा, ठीक है, स्वाद में खट्टा पदार्थ है, खाने योग्य है लेकिन खट्टा है। और चीनी क्या है? मीठा। तो इसमें सबसे अलग हो जाएगा मीठा, क्योंकि ये तीनों का जो प्रकृति है वो सेम है और एक इसका अलग है मीठा, इसीलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है कोडिंग डिकोडिंग से लिया गया है और रेलवे 2018 में इसको पूछा था। क्वेश्चन है, यदि आई बराबर 9 लिखा जाए और सी ए पी कैप बराबर 20 लिखा जाए तो जेड डबल ओ बराबर क्या लिखा जाएगा, यही हम लोगों को बताना है। तो सबसे पहले अंग्रेजी वर्णमाला में हम लोग बहुत बढ़िया तरीका से जानते हैं, जो आई का यहाँ पर लिखते हैं, जो आई का स्थान होता है मेरे प्यारे साथियों कितना होता है, 9 होता है, उसी 9 को यहाँ पर लिख दिया गया है। बहुत बढ़िया। अब देखो सी ए पी को 20 कैसे लिखा है, देखो हम अगर इनके प्लेस वैल्यू को आपस में ऐड करके देखते हैं, सी का स्थान कितना होता है, 3 होता है, ए का स्थान 1 होता है, पी का स्थान 16 होता है, समझे। सी का 3, ए का 1, पी का 16, इन सबको ऐड करके देखते हैं, 16 1 17 3 20, बिल्कुल सही बात है। अगर इनके लेटर का प्लेस वैल्यू को हमने जब ऐड किया तो 20 बन गया। सी ए पी कैप को सी का स्थान 3, ए का स्थान 1, पी का स्थान 16, इनको जब हमने ऐड किया तो 20 बना दिया। इसका मतलब इनके लेटर का प्लेस वैल्यू को ही ऐड करना है। तो अब बताइए उसी प्रकार से जेड डबल ओ है ना, इनका कोड क्या हो जाएगा बताना है। जेड है उसके बाद में डबल ओ है। तो मेरे दोस्त यहाँ पर ये बात को बताइए कि जेड का स्थान कितना होता है, 26 होता है, प्लस ओ का स्थान कितना होता है, 15 होता है, यहाँ भी ओ का स्थान कितना, 15, इन सबको ऐड करेंगे, 15 15 30, 30 20 50 और 6 56 हो जाएगा। और 56 इस क्वेश्चन का आंसर होगा, हम सभी को ही जानते हैं, लेकिन 56 को ऑप्शन नंबर सी में रखा है, लेकिन इसका आंसर ऑप्शन सी नहीं होगा। क्यों, ये बात बताए, बहुत सारा बच्चा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी मार देता है जो कि गलत है। क्यों गलत है? इसका ऑप्शन सी सही होगा हम भी जानते हैं, लेकिन मेरे प्यारे साथियों ऑप्शन सी को देखो ऑप्शन नंबर 3 में रखा गया है, इसीलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3। ऑप्शन नंबर 3 इसलिए सही होगा क्योंकि 56 को यानी 56 ऑप्शन सी में दिया है, लेकिन ऑप्शन सी को ऑप्शन 3 में रखा गया है, इसीलिए इसका आंसर 3 होगा, ना कि ऑप्शन सी। समझे, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है मेरे दोस्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है श्रृंखला को पूरा कीजिए। यहाँ पर एक सीरीज लेटर का दिया है, इसमें श्रृंखला को पूरा करना है। क्या है, सबसे पहले यहाँ पर है बी, उसके बाद में है एफ, उसके बाद में है के, उसके बाद में है क्यू, उसके बाद में है क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर क्या लॉजिक है। देखेंगे बी से एफ कैसे बना है। बी का स्थान अंग्रेजी वर्णमाला में दो होता है, एफ का स्थान छः होता है, समझे। तो दो से छः बना है, प्लस का चार किया जाएगा, बहुत बढ़िया बात है। उसी प्रकार एफ से देखेंगे के बना है, एफ का स्थान अंग्रेजी वर्णमाला में छः होता है, के का स्थान ग्यारह होता है, तो छः से ग्यारह बना है, प्लस का पाँच किया गया है। के से क्यू कैसे बना है, के का स्थान ग्यारह होता है, क्यू का स्थान सत्रह होता है, ग्यारह से सत्रह बना, प्लस का छः किया गया है। ये बात भी बिल्कुल क्लियर है। तो ये बताइए, यहाँ पर लॉजिक तो आपने समझ गया कि पहले प्लस चार, फिर प्लस पाँच, फिर प्लस छः, तो अगली बार कितना हो जाएगा, प्लस का सात हो जाएगा, एक एक बढ़ रहा है। अच्छा, क्यू का स्थान होता है मेरे तो सत्रह, सत्रह में सात को जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, चौबीस। और चौबीसवें स्थान पर लेटर कौन सा होता है, एक्स होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एक्स, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, ठीक है ना। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग ये क्वेश्चन को जरूर समझ लिए होंगे, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सारे क्वेश्चन आपको बहुत बढ़िया तरीका से समझ में आ गया होगा। किसी भी भाई को कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके जरूर पूछिएगा। अच्छा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के पास जरूर इसको शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।